नमस्कार दोस्तों, मैं सचिन केडिया। आज की क्लास एक वार्म अप सीखने की क्लास है। हर workout, जिम का workout, yoga का workout, स्विमिंग का workout, हर exercise से पहले इस workout को करें, इस warm up को करें ताकि आप स्वस्थ रहें। warm up बहुत ही ज़रूरी होता है हर exercise routine के लिए। सबसे पहले दोनों हाथों को ऊपर उठाएं, स्ट्रेच करें अच्छे से, अपनी एड़ियाँ ऊपर उठा दें मैक्सिमम आप, स्ट्रेच करें, होल्ड रखें, होल्ड रखें, होल्ड रखें, धीरे से हैंड डाउन एंड स्ट्रेच कर दें राइट साइड। होल्ड रखें, होल्ड रखें, होल्ड रखें, सेंटर। अब लेफ्ट साइड स्ट्रेच कर दें ताकि warm up हो अच्छे से आपकी कमर, आपके शोल्डर, आपके हाथ, आपके थाइज। राइट हैंड से लेफ्ट को पकड़ें और स्ट्रेच कर दें, इसे पकड़ के खींचें दूसरी तरफ। साइड्स पूरी स्ट्रेच होंगी आपकी, warm up होंगी, शोल्डर warm up होंगे। हैंड चेंज करें, राइट से लेफ्ट को पकड़ें और स्ट्रेच कर दें अच्छे से। होल्ड रखें एट सेकंड के लिए, धीरे से डाउन। दोनों हाथों को घुमाएं राउंड एट टाइम सर्कल के अंदर। आपकी चेस्ट, आपके शोल्डर, आपके बैक शोल्डर warm up हो ताकि exercise के लिए तैयार हों। रिवर्स करें इसको अब, वन टू थ्री, अच्छे से रिवर्स करें। तैयार करें अपने शोल्डर को, अपनी चेस्ट को exercise के लिए, warm up के लिए। दोनों हाथों को फैलाएं। अब एल्बो को अंदर से बाहर की तरफ करें। आपकी एल्बो का warm up है ये। सारा वेट हमें एल्बो पे ही लेना पड़ता है, exercise एल्बो के बिना हो नहीं सकती, तो उनको warm up करना बहुत ज़रूरी है। रिवर्स कर दें इसको, एल्बो को अंदर से बाहर की तरफ करें अब। यस, अच्छे से स्ट्रेच करें, अच्छे से warm up करें। दोनों हाथों को सामने करें, अपनी रिस्ट को घुमाएं। ये complete body warm up class है, body के हर पार्ट को warm up करेंगे हम। अच्छे से घुमाएं अपनी रिस्ट को एंटी क्लॉकवाइज। अब हाथों को सीधा करें। अब अंदर की तरफ उंगलियों को लाएं अपने, one two one two one two, इस तरह से अंदर से बाहर, अंदर से बाहर, अंदर से बाहर लाएं अच्छे से। दोनों हाथों को इंटरलॉक करें अपनी कमर के पीछे। हाथों में गैप रहेगा, हिप से थोड़ा सा दूर रहेंगे हाथ। अपनी गर्दन को राइट साइड ले जाएं, नेक को warm up करें, होल्ड रखें, सेंटर आएं, लेफ्ट साइड लेके जाएं, होल्ड रखें, गर्दन को warm up करें अच्छे से, सेंटर, ऊपर उठाएं गर्दन को मैक्सिमम, सेंटर, नीचे लेके जाएं गर्दन को फाइव फाइव सेकंड के होल्ड के साथ, सेंटर, गर्दन को रोटेट करें अब क्लॉकवाइज, अच्छे से करें, एंटी क्लॉकवाइज करें। अब सेंटर, चेस्ट को करेंगे वार्म। दोनों हाथ सामने लाएं, हाथों को फैलाएं, गर्दन पीछे आपकी, हिप टाइट। फिर से हाथ सामने लाएं, डीप इनहेल एंड स्ट्रेच। हाथ फैला दिए आपने, चेस्ट को वार्म अप कर रहे हैं, गर्दन पीछे है आपकी। फिर से एक बार थ्री टाइम करेंगे। हाथ फैला रखें आपने, चेस्ट वार्म अप होगा, शोल्डर वार्म अप होगा, हिप मसल वार्म अप होगी। Right hand right side, left hand को ऊपर उठाएं और झुक जाएं। साइड बॉडी को स्ट्रेच करें, वार्म करें, एक्सरसाइज के लिए तैयार करें। हैंड डाउन, दूसरा हाथ ऊपर करें और स्ट्रेच कर दें। अदर साइड को वार्म करें, बॉडी को स्ट्रेच करें अच्छे से, होल्ड रखें, धीरे से डाउन। दोनों हाथों को अब जोड़ा आपने और झुक जाएं राइट साइड। एक बार फिर से सेंटर आएं और लेफ्ट साइड झुक जाएं, होल्ड रखें, सेंटर आएं, धीरे से हैंड डाउन। दोनों हाथों को कमर से लगाएं, पैरों में गैप दें और अपनी कमर को रोटेट करें। कमर को वार्म अप करें एक्सरसाइज के लिए। एट टाइम सर्कल घुमाएं अच्छे से, हिप को पीछे की तरफ लेके आना है मैक्सिमम, अच्छे से करना है। अब एंटी क्लॉकवाइज कर दें एट टाइम, अच्छे से सर्कल घुमाएं, हिप को देखें, हिप कितना पीछे से उगता हुआ आ रहा है। ख़ास तौर पे हिप को पॉइंट करके इसको रोटेट करें अपनी कमर को। अब अपने नीज़ को रोटेट करें, दोनों पैरों को मिलाया है आपने और दोनों हाथ घुटनों पे रख के नी को रोटेट करें। एंटी क्लॉकवाइज रोटेट कर दें नीज़ को अपने। Very good. राइट पैर को पकड़ें पीछे से, एक हाथ से पकड़ें, बैलेंस अच्छा है तो दोनों हाथों से पकड़ें और स्ट्रेच करें अपनी थाइस को। आगे से पकड़ें पैरों को और आगे से खींचें, यहाँ पर थाई को स्ट्रेच करें। इसको एक्सरसाइज के रूटीन के लिए तैयार करें, वार्म करें। धीरे से लेग डाउन, लेग चेंज कर दें। दूसरे पैर को पकड़ें पीछे से, स्ट्रेच करें अच्छे से। आगे से लाएं, नी को पकड़ें और खींचें से भी आगे की तरफ, होल्ड रखें, स्ट्रेच करें। धीरे से लेग डाउन। अब हल्की हल्की सी जॉगिंग करें ताकि पूरी बॉडी वार्म हो और पैरों को पीछे की तरफ लाएं। अपने हील से आप हिप को टच कर रहे हैं, हील से हिप को हिट कर रहे हैं पीछे की तरफ।
थाइस का पीछे वाला हिस्सा वार्म अप होगा, हैमस्ट्रिंग वार्म अप होगी। अब आगे की तरफ उछालें आपको, नी को आपको आगे की तरफ लाना है, अपने हाथ से टच करने की कोशिश करें। आपकी काफ मसल स्ट्रेच होती है इससे, नी वार्म होंगे, पैरों के तलवे वार्म अप होंगे अच्छे से। जंपिंग जैक करें साइड से, अच्छे से वार्म अप करें। इनहेल एक्सहेल के साथ करना, इस बात का ध्यान रखें। इनहेल एक्सहेल के साथ करें इस वार्म अप को। कंप्लीट बॉडी वार्म अप है दोस्तों ये आपका। हर एक्सरसाइज रूटीन जिम के, स्विमिंग के, रनिंग से पहले इस वार्म अप को करें, बहुत ज़रूरी होता है ये वार्म अप हमें इंजरी से बचाता है। इस वार्म अप को करें, स्वस्थ रहें, इंजरी से बचें। धन्यवाद।